तो बच्चों, आज हम करेंगे क्लास सेवन के साइंस की बुक में चैप्टर नंबर सिक्स, जिसका नाम है Physical and chemical changes. तो बच्चों, ये चैप्टर स्टार्ट करवाने के पहले मैं छोटा सा ओवरव्यू दूंगा कि Physical changes और chemical changes क्या होते हैं, ताकि जब हम चैप्टर को रीड करें तो हमारे मन में कन्फ्यूज़न ना हो कि इनमें फ़र्क क्या है। तो बच्चों, Physical changes वो चेंजेस हैं जिनमें हमारा बॉडी या कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी सबस्टांस सिर्फ और सिर्फ उसके शेप, साइज, स्ट्रक्चर या कलर या उसका स्टेट चेंज हो। यानी इसको हम बिल्कुल ही आसान भाषा में कहें तो हम ये बोल सकते हैं कि ऐसा चेंज जिनमें कोई chemical change ना हो, मतलब केमिकल सेम हो। कोई भी वस्तु है, कोई भी बॉडी है, वो चेंज हो रहा है तो चेंज होने के बाद केमिकल वही रहे, सिर्फ उस बॉडी की बनावट, मतलब उस वस्तु की बनावट, शेप या स्ट्रक्चर या उसका रंग, कलर या उसका स्टेट यानी अवस्था चेंज हो, तो उस चेंज को हम कहेंगे Physical change. यदि चेंज होने के बाद केमिकल भी चेंज होता है तो उस चेंज को हम, हम कहेंगे chemical change. तो ऐसे तो समझ में आएगा नहीं, तो बच्चों आओ इस बात को हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे। तो बच्चों, जैसा कि यहाँ पे आप देखो, आप, आप इसमें देखो, मान लो हमारे पास पानी है, वाटर। तो वाटर में क्या होता है, कौन सा मॉलिक्यूल होता है, एच टू ओ होता है, ठीक है। एच टू ओ से क्या बनता है, वाटर। तो बच्चों हमने क्या किया, इस वाटर को हमने गर्म किया, हीट। तो गर्म के, गर्म करने के बाद ये क्या बना, वेपर, ठीक है, बनता है, भाप बनता है। जब हम पानी को गर्म करते हैं तो क्या बनता है, भाप। ऐसे ही जब हम वाटर को कूल करते हैं, मतलब ठंडा करते हैं, इसको आप फ्रीज करोगे, मतलब फ्रीजर में रख दोगे तो क्या बनेगा, आइस, ठीक है, आइस बन गया। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, हम ये देख रहे हैं कि वाटर है, इस वाटर का अवस्था मतलब स्टेट चेंज हो गया। कभी ये वेपर बन रहा है तो कभी ये आइस बन रहा है। बट हमने एक बात और देखी कि वाटर भी एच टू ओ से बना हुआ है और वेपर भी एच टू ओ से बना हुआ है, और आइस, आइस भी क्या है, एच टू ओ से बना हुआ है। तो मतलब हमारा यहाँ पे स्टेट चेंज हो रहा है वाटर का, ना कि केमिकल। केमिकल क्या है, सेम है। तो बच्चों ये कैसा चेंज होगा, Physical चेंज होगा, क्योंकि Physical चेंज वो चेंज है जिनमें केमिकल सेम होता है, chemical change नहीं होता। सिर्फ और सिर्फ किसी भी वस्तु का स्टेट चेंज हो सकता है या उसका स्ट्रक्चर मतलब बनावट चेंज हो सकता है या उसकी रंग कलर चेंज हो सकता है या स्टेट, ठीक है। तो इन सारे चेंजेस को हम क्या कहेंगे, Physical changes. यदि chemical change नहीं हुआ, सॉरी, यदि chemical change हो गया तो उसे कहेंगे हम chemical change. तो यहाँ पर देखो आप, हम वाटर को जब गर्म किए और वाटर को जब हम ठंडा किए, जब आइस और वेपर बना, तो क्या आइस और वेपर का chemical change हुआ? नहीं हुआ। दोनों में क्या है, एच टू ही है, इसलिए क्या कहलाएगा, Physical चेंज। चलो एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूँ। जैसे बच्चा ये मैग्नीशियम रिबन है, आपने पढ़ा होगा कि मैग्नीशियम रिबन को जब हम जलाते हैं, या ये जो मैग्नीशियम रिबन है किसका है, किसका बना हुआ है, मैग्नीशियम से। तो जब हम मैग्नीशियम को जलाएंगे, इसको हम बर्न करेंगे, तो बर्न होने के बाद हमने पढ़ा हुआ है ये क्या बनता है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। क्या बनता है बच्चा, मैग्नीशियम ऑक्साइड। और हीट रिलीज होती है, हीट प्रोड्यूस होती है। तो बच्चा आप यहाँ पे देखो कि बर्न करने के पहले, मतलब जलाने के पहले ये क्या था, मैग्नीशियम। जब हम इसको जलाए तो क्या बन गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो यहाँ पे देखो आप chemical change हो रहा है, हो रहा है ना, यहाँ पे मैग्नीशियम है और यहाँ पे क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो हमने क्या देखा कि यहाँ पे जलाने के बाद जो मैग्नीशियम रिबन था वो मैग्नीशियम ऑक्साइड बन गया। तो ये कैसा चेंज है बच्चा, ये है chemical change. यहाँ पे chemical change हो रहे हैं। ऐसे ही बच्चा वाटर है, आप अभी तो नहीं बड़े क्लास में पढ़ोगे, एट्थ क्लास में या नाइन्थ क्लास में, जो भी, उसमें आप पढ़ोगे कि जो वाटर है, वाटर किससे बना हुआ है, एच टू ओ से। जब हम वाटर का इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे, ठीक है, इलेक्ट्रोलिसिस करेंगे तो ये दो मॉलिक्यूल में टूटता है, एक हाइड्रोजन में और एक ऑक्सीजन में। यहाँ पे हम देख रहे हैं हाइड्रोजन गैस और और ऑक्सीजन गैस अलग-अलग हो जा रहा है। यहाँ पे दो मॉलिक्यूल में टूट गया। हमारे पास जो वाटर था इलेक्ट्रोलिसिस के पहले ये वाटर मॉलिक्यूल था, मतलब एच टू ओ का एक मॉलिक्यूल, लेकिन इलेक्ट्रोलिसिस करने के बाद ये अलग-अलग हो गए। यहाँ पे एच टू अलग हो गया, ओ टू अलग हो गया। हालांकि इसको हम बैलेंस करेंगे, पर बैलेंस करने की ज़रूरत अभी नहीं है। अभी आपको बस ये समझना है कि पहले एच टू ओ था, एच टू ओ का मॉलिक्यूल था, अब ये हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल और ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बन गया। तो यहाँ पे क्या हुआ, केमिकल चेंज हो रहा है। पहले केमिकल कुछ और था, अब केमिकल कुछ और हो रहा है। तो बच्चा ये कैसा चेंज है, ये है केमिकल चेंज। ऐसे ही एक एग्जाम्पल आप और देखो, हमारे पास आयरन का पीस है। आयरन को हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एफ ई से रिप्रेजेंट करते हैं। तो बच्चा हमने क्या किया, इस आयरन के पीस से हमने तीन चीज़ें बनाई। क्या क्या बनाया, पहली चीज़ हमने कील बनाई, आयरन की कील जो हम घरों के दीवारों पे ठोकते हैं उस पर कुछ टांगने के लिए। तो क्या हो गया, आयरन का कील। हमने इसी आयरन से एक तलवार बनाया, स्वॉर्ड, तलवार। तो देखो तलवार कितनी सुंदर बनाई है मैंने, मेरी ड्राइंग बहुत अच्छी है। <laughs> तो आप देखो हमने आयरन से <clears throat> तलवार बनाया और हमने इसी आयरन के पीस से एक चाकू, नाइफ बनाया। तो बच्चा आपसे पूछूं, क्या यहाँ पे कोई केमिकल चेंज हुआ है? तो सोचोगे आप, कहोगे नहीं सर, यहाँ पे केमिकल चेंज नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? तो इसलिए नहीं हुआ है कि हमारे पास जो, हमारे पास जो पीस था वो भी आयरन का पीस था, जो हमने कील बनाई वो भी आयरन की कील है, और जो हमने तलवार बनाया वो भी आयरन का तलवार है, जो हमने चाकू बनाया वो भी आयरन का चाकू है, लोहे का चाकू है। तो तीनों में तो लोहा ही है, इसमें भी एफ ई है, इसमें भी एफ ई है और इसमें भी एफ ई है, मतलब लोहा है। तो लोहे का पीस हमारे पास था, हमने लोहा से ही लोहा बना दिया। हमने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ इसका स्ट्रक्चर, इसका बनावट को हमने बदल दिया, लेकिन केमिकल तो वही है ना, लोहा ही है। तो ये कैसा चेंज है, Physical change. जहाँ पे केमिकल सेम हो, सिर्फ बनावट या स्टेट या रंग या अवस्था जो भी है वो चेंज हो जाए, उसको क्या कहेंगे, Physical. तो यहाँ पे केमिकल चेंज नहीं हुआ तो ये Physical चेंज है। ऐसे ही मैं आपको एक और अच्छा सा एग्जाम्पल दे रहा हूँ। हमारे पास एक मिट्टी का चूहा है, देखो कितना सुंदर मैंने चूहा बनाया हुआ है। तो ये मिट्टी का चूहा है, खिलौना है, टॉय है, जो कि क्ले का है, मिट्टी का है। तो हमने इस मान लो इसे, हमने इस मिट्टी के चूहे को पटक दिया, जब मैं इसको पटकूंगा तो ये मिट्टी का चूहा टूट जाएगा और टूट कर ये ऐसा बन गया, ठीक है, टुकड़ों टुकड़ों में टूट गया, इसके कई टुकड़े हो गए। मैं पूछूं आपसे, क्या यहाँ पे केमिकल चेंज हुआ है? आप कहोगे नहीं सर, यहाँ पे केमिकल चेंज नहीं हुआ है। क्यों नहीं हुआ है? क्योंकि ये पहले भी मिट्टी का था और टूटने के बाद जो टुकड़े हुए हैं, क्या वो टुकड़े लोहे के हो गए? टूटने के बाद जो इसके टुकड़े हुए हैं, क्या वो टुकड़े लोहे के प्लास्टिक के हो गए? नहीं ना, वो तो मिट्टी की है, वो सिर्फ उसकी बनावट चेंज हो गई, वो टूट टूट कर कई हिस्सों में बढ़ गया, लेकिन है तो मिट्टी का ही ना। तो ये कैसा चेंज है? ये है Physical चेंज, क्योंकि यहाँ पे कोई भी chemical changes नहीं हुआ है। ऐसे ही बच्चा लो एक और एग्जाम्पल, हमने पेपर का पीस लिया, मतलब एक कागज़ का टुकड़ा लिया, उस कागज़ से हमने एक बोट बनाई, नाव बनाई, या एरोप्लेन कह लो, हमने जहाज़ या नाव बनाई। मैं कहूँ आपसे, क्या यहाँ पे कोई केमिकल चेंज हुआ है? आप कहोगे नहीं सर, यहाँ पे केमिकल सेम है। तो कैसा चेंज है? ये Physical. क्यों? क्योंकि पहले भी हमारे पास पेपर था, जब नाव बनी, क्या ये नाव लोहे की बनी है? नहीं, ये कागज़ की है, इसमें भी कागज़ और इसमें भी कागज़। हमने क्या किया, सिर्फ इसकी बनावट यानी स्ट्रक्चर चेंज किया है। तो ये कैसा चेंज है बच्चा? ये है Physical चेंज। और केमिकल कब होता है? जब इसमें कोई केमिकल चेंज होता है। केमिकल चेंज तो हुआ नहीं, ये कागज़ का कागज़ ही है। तो ये कैसा चेंज है? यह है Physical चेंज, ना कि केमिकल चेंज। अब एक एग्जाम्पल और लो, हमने पेपर लिया, पेपर का पीस जैसे इसमें लिया था, हमने ऐसे ही एक पेपर का पीस लिया, इसको हमने जला दिया हवा के प्रेजेंस में, मतलब हवा की उपस्थिति में हमने इसको जला दिया। तो बच्चा जलाने के बाद हमें पता है कोई भी चीज़ जलती है तो क्या बनता है? C O two, carbon dioxide. तो बच्चा आप बताओ, पहले ये पेपर था और जलाने के बाद अब ये हवा के प्रेजेंस में क्या बन गया? Carbon dioxide. तो यहाँ पे देखो आप, इसमें केमिकल चेंज हो रहा है, तो ये कैसा चेंज कहलाएगा? केमिकल चेंज। <clears throat> ठीक है, केमिकल चेंज है ये। तो बच्चों मैंने आपको अच्छे से बता दिया कि Physical चेंज में और chemical changes में क्या फ़र्क है। बहुत सारे एग्जाम्पल भी हमने डिस्कस किए। तो I hope आपको अब इसको अच्छे से समझ गए होंगे। तो बच्चों आओ अब हम चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर में क्या लिखा हुआ है देखो, आओ पढ़ते हैं इसको। Every day you come across many changes in your surroundings. तो बच्चों, हम अपने आसपास, अपने चारों ओर बहुत सारे चेंजेस को होते हुए देखते हैं, बहुत सारे बदलाव को होते हुए देखते हैं। These changes may involve one or more substances. तो ये बच्चे, ये जो चेंजेस होते हैं ये एक या एक से ज़्यादा सबस्टांसेस में देखने को मिलते हैं। For example, your mother may ask you to dissolve sugar in water to make a cold drink. Making a sugar solution is a change. तो बच्चा हमसे ये बोले बोल रहा है कि जैसा कि आपके मम्मी कहती होंगी कि शुगर कुछ पानी में मिलाओ और उसका शुगर सोल्यूशन बनाओ। तो बच्चा यहाँ पे बताओ ये कैसा चेंज है। देखो, हमने ये ग्लास है, ये पानी है, हमने क्या किया, इसमें शुगर चीनी को घोल दिया। चीनी को घोलूँगा तो घोल कर ये क्या बन जाएगा, शुगर वाटर, शुगर का सोल्यूशन बन जाएगा। ठीक है बच्चा, ये बताओ ये जो हमने शुगर को घोला था, ये शुगर क्या है, सॉलिड है, सॉलिड है। घोलने के बाद ये किसमें बन गया, लिक्विड में। तो यहाँ पे क्या चेंज हुआ, यहाँ पे स्टेट चेंज हुआ, मतलब अवस्था चेंज हुई। तो बच्चों ये कैसा चेंज है, यह है Physical चेंज। यहाँ पे सिर्फ स्टेट चेंज हो रही है, ना कि कोई केमिकल चेंज हो रहा है। केमिकल तो वही है, शुगर पहले भी था और अब भी शुगर ही है। तो यहाँ पे अवस्था है, मतलब स्टेट इसकी चेंज हो रही है, सॉलिड से लिक्विड बन रहा है ये, तो ये है Physical चेंज। अब क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है similarly setting curd from milk is a change. हमसे कह रहा है कि दूध से हम दही बनाते हैं, वो भी क्या है, चेंज है। पर कैसा चेंज है ये आप बताओ। तो बच्चा देखो, दूध था हमारे पास, उस मिल्क को हमने क्या किया, उस मिल्क से हमने दही बना दिया। तो बच्चा आपने बत, आपने सुना होगा कि दो जो दही है उसमें बहुत सारी बैक्टीरिया होती हैं और वो जो बैक्टीरिया होती हैं वो दूध में नहीं होती है। इसका मतलब कि दही का जो केमिकल है वो अलग है और दूध का जो केमिकल है वो अलग है। तो मिल्क में जो केमिकल था उससे अलग केमिकल दही में है। तो यहाँ पे देखो केमिकल बदल रहा है, तो ये कैसा चेंज है, ये है chemical change. ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
कहाँ गया? हाँ, समटाइम्स मिल्क बिकम सोर। आपने सुना होगा कि दूध खट्टा हो गया। तो बच्चा जब मिल्क खट्टा होता है तो इसका स्वाद क्या होता है? चेंज होता है खट्टा होने के बाद। जब स्वाद, इसका टेस्ट चेंज हो रहा है, इसका मतलब इसमें कोई केमिकल दूसरा आया होगा, इसमें केमिकल का बदलाव हुआ होगा, तभी तो उसका टेस्ट अलग है। तो बच्चा ये कैसा चेंज है? ये भी केमिकल चेंज है, क्योंकि खट्टा कब होगा? जब केमिकल बदलेगा। अब आगे बढ़ते हैं। Souring of milk is a change, हाँ सही बात है, ये भी चेंज हो रहा है, ठीक है। Stretched rubber band also represent a change. हम इसमें क्या कह रहे हैं कि हमारे पास एक रबर बैंड है, क्या है? रबर बैंड। उसको हमने स्ट्रेच किया इस साइड से और उस साइड से पकड़ कर उसको हमने खींचा। तो बच्चा खींचने के बाद क्या ये लोहे का हो जाएगा? है तो रबर ही ना। तो रबर से रबर, हम रबर से रबर को ही खींच रहे हैं, ना कि ये लोहा बन रहा है। केमिकल तो वही है, पहले भी ये रबर बैंड था और अब भी रबर बैंड है। तो ये कैसा चेंज है? यह है Physical चेंज, क्योंकि यहाँ पे कोई chemical change नहीं हो रहा है। Make a list of ten changes you have notice around you. हमसे कह रहा है कि आप अपने आसपास जो भी चेंजेस देखते हो उनका एक लिस्ट बनाओ। तो बच्चों ऐसे बहुत सारे चेंजेस हैं, ठीक है। वही जो मैंने आपको सारे एग्जाम्पल दिए हैं, दूध से दही या वाटर से आइस, वाटर से वेपर, या मैग्नीशियम से मैग्नीशियम ऑक्साइड, या वाटर या electrolysis of water, ठीक है, या पेपर के पीस से एरोप्लेन या बोट, ठीक है बच्चा, या लोहे के पीस से कील, लोहे के पीस से नाइफ, लोहे के पीस से स्वॉर्ड तलवार। तो ये सारे चेंजेस, बहुत सारे चेंजेस बनेंगे, चाहे वो Physical चाहे वो केमिकल, वो बात की बात है। आपसे बस ये कहा है कि कुछ चेंजेस के बारे में आप सोचो जो आप देखते आ रहे हो। तो ये सारे चेंजेस हैं, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, in this chapter we shall perform some activities and study the nature of this changes. हमसे कह रहा है कि हम इस चैप्टर में बहुत सारे एक्टिविटी करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि उस एक्टिविटी को करके हम चेंजेस के नेचर के बारे में जानेंगे, ठीक है, कि उसकी प्रवृत्ति कैसी है। Broadly this this changes are of two kinds, physical and chemical. तो बच्चों वैसे जो चेंजेस हैं उनके कितने काइंड्स होते हैं, कितने टाइप्स होते हैं? उनके दो टाइप्स होते हैं, एक Physical चेंज, एक chemical change. मैंने आपको बता रखा है ये। तो बच्चों मैं क्या सोच रहा हूँ कि मैं आपके इस चैप्टर को बिल्कुल ही छोटे-छोटे वीडियो बनाकर आपको सेंड करूँगा ताकि एक टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो जाए। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आज मैंने आपको इस चैप्टर को इंट्रोडक्शन देने में थोड़ा टाइम लग गया, तो कोई बात नहीं, अच्छा भी हुआ। इससे आपको Physical चेंज और chemical change में जो भी कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो गया है। तो बच्चों, हम अगले वीडियो में यही तीन या चार जो भी एक्टिविटी दी हुई हैं इनको हम करेंगे और इनको समझेंगे, और इन एक्टिविटी को करके फिर मैं थोड़ा और भी लंबे वीडियो बनाऊंगा। तो आज ये जो आपका इंट्रोडक्शन, ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर का सिर्फ एक इंट्रोडक्शन पार्ट था ये इस वीडियो में, ठीक है। आगे से हम इस चैप्टर को अच्छे से और भी समझेंगे। तो बच्चों, आप इस वीडियो को बार-बार देखो और समझो कि Physical changes में और chemical changes में क्या-क्या फ़र्क है, और उनके जो मैंने आपको एग्जाम्पल बताया हुआ है वो अच्छे से समझना, क्योंकि वो एग्जाम्पल आपके आगे भी आएगा। तो ठीक है बच्चों, आप इसे ज़रूर एक बार देखना। Thank you बच्चों।